उत्तर दिनाजपुर जिले में कोरोना वायरस ने पकड़ी रफ्तार। पिछले 24 घंटे में सामने आए 34 नए मामले, स्वास्थ्य विभाग में मचा हड़कंप। काफी समय तक ग्रीन जोन में रहने के बाद उत्तर दिनाजपुर जिले में कोरोना संक्रमित रोगियों की संख्या काफी तेजी से बढ़ती जा रही है, जिसके कारण स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मचने के साथ ही आम लोग भी आतंकित हो उठे हैं। पिछले 24 घंटे में कोरोना के 34 नए मामले सामने आए हैं। इससे पहले उत्तर दिनाजपुर जिले में केवल 22 मामले थे और इनमें से चार संक्रमित मरीजों को ठीक होने के बाद उनकी छुट्टी हो चुकी है और 18 लोगों का इलाज COVID - 19 अस्पताल में चल रहा है। लेकिन 34 मामले आज सामने आने के बाद अब उत्तर दिनाजपुर में कोरोना संक्रमित रोगियों की संख्या छप्पन पहुंच गई है। अचानक से संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ने से लोगों में आतंक का माहौल देखा जा रहा है। आपको बता दें कि मालदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इन सभी की सैंपल्स जांच के लिए भेजी गई थी, जो POSITIVE पाई गई है। अब स्वास्थ्य विभाग ज्यादा सतर्क हो गया है और पूरी सतर्कता बरती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जानकारी दी गई है कि उत्तर दिनाजपुर जिले में क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए हैं। उल्लेखनीय है कि पिछले कुछ समय से प्रवासी श्रमिकों को केंद्र सरकार के द्वारा ट्रेनों के माध्यम से उनके घर भेजा जा रहा है और Raiganj में भी काफी संख्या में प्रवासी श्रमिक अपने इलाके पहुंच रहे हैं और इनके आने से रोगियों की संख्या में और ज्यादा वृद्धि हो रही है।